Good morning, welcome to D X YouTube channel. मैं sajjad ansari बोल रहा हूँ दिल्ली से। और काफ़ी लोग पूछते हैं आपका नाम क्या है, तो हर वीडियो में करीब करीब बोलता हूँ, ठीक है। तो मेरा नाम sajjad ansari है। लोग मुझे dxn बाबा के नाम से भी पुकारने लग गए हैं। अच्छा, दूसरी बात यह है कि अब समय आ, समय आ गया है किस चीज़ का, अब भी समय है आप सबके लिए, वरना बहुत पछतावा होगा। प्लीज़ जल्दी संपर्क करें। ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अभी तक बहुत सारी नौकरियाँ जा रही थी, आप देख सकते हैं, आए दिन आपको मिल जाते होंगे क्या चीज़ ऐलान। तो इसलिए मैं आप, आप लोगों के पास उन लोगों से रिक्वेस्ट करूँगा जो डायरेक्ट सेलिंग में नहीं है, ठीक है। तो इसलिए कह रहा अभी भी समय है आप सबके लिए, वरना बहुत पछतावा होगा। प्लीज़ जल्दी संपर्क करें। देर आयत दुरुस्त आयत, क्या कहते हैं, देर आते हैं, सोच समझ के आते हैं, है ना, माँ धक्के खा के आते हैं, तो फिर भी कहते हैं दुरुस्त आयत। ये फारसी का मकूला है, देर आयत दुरुस्त आयत। चलो कोई बात नहीं, देर में ही सही, आए तो सही, बहुत अच्छे, अच्छी बात है। तो मतलब कहने का है, आप नौकरी कर रहे हैं किसी भी विभाग में, मगर अब नौकरी का इतना बड़ा खतरा मंडरा रहा है लोगों का कि पच्चीस तीस हज़ार नौकरियों का तो ऐलान अभी हो चुका है कि छटनी होने वाली है टेलीकॉम कंपनियों में। और ना जाने, समझ गए ना, ना जाने और कितनी कंपनियों में ऐसे होंगे, उसके बारे में बताता हूँ। जो वक्त का कदर करता है लोग फिर उसका सम्मान करता है। लोग सम्मान उसी का करते हैं जो वक्त का कदर करते हैं। वक्त मतलब वक्त से आपने अगर नहीं सीखा, वक्त को सही जगह इस्तेमाल नहीं किया, वक्त को वक्त पर आपने यूज़ नहीं किया, तो फिर लोग आपकी सम्मान नहीं बेइज्जती करेंगे, बल्कि आपके घर वाले ही करेंगे कि अगर वक्त था आपके पास, आप जॉब करने के साथ साथ में अगर डायरेक्ट सेलिंग में जुड़ जाते और अपना जो भी चाब साबुन, चाय, कॉफ़ी, टूथपेस्ट, फूड सप्लीमेंट, ऋषि गैनोटी, कॉफ़ी वगैरह वगैरह जो हम बाहर से लेते, हम dxn company की डायरेक्ट सेलिंग से लेते, तो हमारा क्या होता, पॉइंट जमा होता, पीवी से हमें पैसे मिलते हैं, ठीक है। वो कैसे, उन marketing plan सुन लीजिएगा। और ऐसे ही हमें पचास साठ घर के लोगों को भी बिजनेस में लाना था, जिससे कि पचास लोग आ गए तो पचास नेटवर्क आपका खड़ा हो गया। वो पचास नेटवर्क लाइफ टाइम आपका इनकम देगा। और वो पचास भी वो अपने पचास करेंगे, पचास पचास पचास, इस तरीके से कितने हो जाएंगे, ये सारे आपका नेटवर्क खड़ा होगा। और यही नेटवर्किंग बिजनेस है जिसे धीरे धीरे इसको बड़ा करते हैं और एक दिन नौकरी वाले से और जॉब करने वाले से भी आगे निकल जाते हैं। गरीब लोगों का यही एक अच्छा ये है, क्या है, माध्यम है, जो आप करोड़पति बन सकते हैं, लखपति भी बन सकते हैं। मेहनत नहीं करेंगे तो आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। मेहनत इसमें ज़रूरी है। जो वक्त का कदर करता है, लोग उसका क्या करते हैं? कदर करते हैं, सम्मान करते हैं। अच्छा आज ही आप dxn company में अपना काम शुरू कीजिए। आज ही हमारे वीडियो को आपने सुन, सुनकर, सुनते ही आप पहले क्या करेंगे, फटाफट अपना dxn company में आना शुरू कर देंगे, जुड़ना शुरू कर दीजिए आप। इससे क्या होगा, आप वक्त पर जाग चुके हैं। जब जागो जब ही सवेरा है ना, इसीलिए आप कहीं भी हो, पूरे वर्ल्ड में, पूरे भारत में, आप कहीं से मेरे से संपर्क कीजिए। और संपर्क करने का दो तीन माध्यम है, एक व्हाट्सअप नंबर है मेरा, ठीक है, nine eight seven one two nine one five two six. एक हमारा D X N dot com है, वहाँ एक कॉन्टैक्ट मी आएगा, उस पेज को ओके करेंगे, वहाँ पे नाम वाम सब बता भर देंगे और जो कुछ लिखना है D X N dot com पर लिख दीजिए, या यूट्यूब नीचे कमेंट में भी लिख के आप भेज सकते हैं। हज़ारों रास्ते हैं कॉन्टैक्ट करने का, ठीक है। तो कैसे बिजनेस करेंगे घर बैठे, वो सब मैं बता दूंगा। तो हमेशा वो सबको क्या करना चाहिए, दो काम करना चाहिए। ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ, हर इंसान को दो काम हमेशा करना चाहिए। साइकिल में दो पहिए होते हैं, होते हैं ना, मोटरसाइकिल में भी होते हैं, ऐसा क्यों होता है? यहाँ तक कि कार में भी आगे और पीछे ये बैलेंस को रखता है। इसीलिए हम कहते हैं हर इंसान को दो काम करना चाहिए। क्या क्या? पहला काम तो अभी जो आप काम आप कर रहे हैं वही आप काम कीजिए, जैसे जॉब कर रहे हैं या छोटे मोटे जो भी कुछ कर रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये सारा काम करने के साथ साथ में आपको दूसरा काम क्या करना है, dxn डायरेक्ट सेलिंग में मैं क्यों कह रहा हूँ, जिसका वजह ये आप जान ही चुके हैं, आए दिन नौकरियाँ जारी हैं। अगर नौकरियों के साथ साथ में इसको इन दो कामों को कर लेते हैं, मतलब नंबर सेकंड वाला डायरेक्ट सेलिंग का काम कर लेते हैं, तो आपका ये फ़ायदा होगा कि आप की जो इनकम कम नहीं होंगे, रुकेंगे नहीं। अगर नौकरी से निकाल भी दिया या कंपनी दिवालिया हो गई तो आपका नेटवर्क खड़ा है, इधर आप पूरा जी जान लगा देंगे। आप अभी जैसे दो तीन चार साल आप लगातार मेहनत करेंगे तो अच्छा खासा इनकम आ जाएंगे, ठीक है। और अच्छा खासा इनकम के साथ सम्मान इज्जत भी मिलेगा। और अगर ईश्वर ने, अल्लाह ने साथ दिया और आपने खूब लगन मेहनत से काम किया तो फिर आपको नौकरी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको सिर्फ यही काम करके आप आज़ादी से ज़िंदगी गुजार सकते हैं। आए दिन नौकरी ख़त्म हो रही है, अब टेलीकॉम कंपनियों में लाखों लोग बेरोज़गार हो रहे हैं। ऐसा क्यों?
क्योंकि जनसंख्या बहुत ज़्यादा हो रही है, लोग बढ़ रहे हैं, नौकरी कितने लोगों को देंगे? तो डायरेक्ट सेलिंग एक ऐसा बिजनेस है जो हर इंसान एक दूसरे इंसान को नौकरी देता है, मतलब सपोर्ट करता है, मदद करता है आगे बढ़ने में। क्यों करता है वो? क्योंकि अगर नीचे वाले के करेंगे तो ऊपर वाले को भी उसका लाभ मिलेगा। जैसे आप मेरे डाउनलाइन में आप जुड़ेंगे तो मैं क्या करूँगा, आपको बहुत मदद करूँगा। क्यों? ताकि आपका लाखों रुपए इनकम हो। जब आपका लाखों रुपए इनकम होंगे तो उस हिसाब से हमारा भी बढ़ेगा। तो मैं अपना खुद का भला कर रहा हूँ, आपका भला करके, और आपका भला करूँगा, हमें नेकी पुण्य भी मिलेगा और हमें दुनिया में भी हमें दौलत मिलेगा, मरने के बाद भी। इसीलिए तो आप ज़रूर जितनी जल्दी हो आप dxn में जुड़िए। इसी तरह इसी प्रकार और कंपनी के लोगों को निकालने का सिलसिला जारी रहेगा। मतलब अभी तक तो जो भी निकाल रहे हैं, कंपनियां निकाल रहे हैं, धीरे धीरे और भी निकाले जाएंगे। आप तमाम लोगों से जो कंपनियों से निकाले जा रहे हैं, आप तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है जितनी जल्दी हो मेरे से संपर्क कीजिए, जिससे कि आपको ज़्यादा नुकसान ना उठाना पड़े। खाली रहना, दिमाग खाली करना शैतान का घर होता है, है ना। इसलिए व्यस्त रहिए, बिजी रहिए, मशगूल रहिए। मशगूल में रहते हुए हलाल रोज़ी कमाने के लिए रात दिन मेहनत कीजिए। हमारे इस्लाम में लिखा है, फ़र्ज़ नमाज के बाद अगर कुछ भी कोई चीज़ फ़र्ज़ है तो हलाल रोज़ी है। हलाल रोज़ी कमाने से लाखों फ़ायदे हैं, बहुत सारे रोज़गार उससे चलता है। और हलाल रोज़ी खा के औलाद अच्छे होते हैं, आदत अखलाक अच्छे होते हैं, नस्ल अच्छे होते हैं, समझ गए ना। और हलाल रोज़ी कमा के वो दूसरे का दर्द समझता है बंदा कि कितनी मेहनत से पैसे कमाए जाते हैं। वो फजूल खर्ची नहीं करेंगे, गलत कामों में पैसा खर्च नहीं करेंगे। और हलाल रोज़ी के लिए जो रात दिन दौड़ता है, मेहनत करता है, वो चोरी नहीं करेंगे। चोरी करना बिना मेहनत का अपना यूँ लाया खाया। और हलाल तरीके से मेहनत कमा करता है, उसके अंदर इंसानियत होती है। इसीलिए हमारे में लिखा है इस्लाम में, हलाल रोज़ी बहुत ज़रूरी है, कमाना चाहिए। हैरान और परेशान रहनी चाहिए हमेशा हलाल रोज़ी कमाने के चक्कर में, ठीक है। और उस हलाल रोज़ी कमाने के साथ साथ में आपको उस एक ईश्वर का हुक्म नहीं छोड़ना है, उसके हुक्म के मुताबिक चलते रहना है। अगर आपने उसका हुक्म टाल दिया और सिर्फ और सिर्फ अपने हलाल रोज़ी कमाने के रात दिन लगे रहे, तो फिर उस ईश्वर, उस मालिक का आपके ऊपर कृपा नहीं होगा, रहमत नहीं होगी, फजल नहीं होगा, जिससे कि आप क्या होंगे, परेशान रहेंगे। उसे उसका नाम भी लेते रहिए और आप हलाल रोज़ी कमाते रहिए। इसलिए अब भी समय है आप सबके लिए, वरना बहुत पछतावा होगा। प्लीज़ जल्दी संपर्क कीजिए। मैं sajjad ansari दिल्ली से आप तमाम लोगों के लिए मैं अच्छी अच्छी बातें भेजता हूँ। मुझे उम्मीद है कि हमारे ये जो थोड़ा सा सुझाव, एक मशवरा आपको पसंद आया होगा, या कुछ भी अच्छा लगे तो आप मेरे लाइक ज़रूर कीजिए मेरे वीडियो को, और अपने उन तमाम यार दोस्तों को शेयर कीजिए जो बेरोज़गार हैं या फिर वो जो रोज़गार ढूंढना चाहते हैं। इसलिए और हमारा एक वेबसाइट है D Xn Baba dot com blog कहिए या वेबसाइट कहिए। आप गूगल पे लिखिए, फेसबुक पे लिखिए, कहीं भी लिखिए, आपको ये सब चीज़ें दिख जाएँगे, ठीक है। थैंक यू, शुक्रिया। मुझे उम्मीद है कि आप लोग हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। और ये मुझे बताइए, dxn में आप लोग जुड़े हुए हैं तो आपको क्या-क्या समस्याएँ आ रही हैं और उसका हल के लिए आपने क्या सोचा है, तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पे कांटेक्ट करके आप अपना मशवरा दे सकते हैं। और एक हमारे तरफ से एक मशवरा है आप तमाम लोगों के लिए कि आप लोग क्या चाहते हैं, dxn company में जो स्टॉक पॉइंट होते हैं वो dxn डिस्ट्रीब्यूटर को देना चाहिए या नॉन डिस्ट्रीब्यूटर को, जिससे कि उसके घर में कोई किसी को dxn का मेंबर ना हो बन सके, ठीक है, कोई भी मेंबर ना बन सके जो सर्विस सेंटर लें। इसका वजह, इसका फ़ायदा क्या होगा, वो फिर दूसरों की टीम को तोड़ के अपनी टीम में शामिल नहीं करेगा। आजकल ज़्यादातर जैसे ऑफिस में तो होते हैं, जो ब्रांच में जो होते हैं ना, वो dxn में उसका कोई आईडी उडी नहीं होता, उसके रिश्तेदार में किसी का नहीं होता। यही नियम स्टॉक पॉइंट वालों पर लागू करना चाहिए या नहीं, ये एक मशवरा है, नीचे कमेंट में कीजिए। और आप लोगों में से किन किन लोगों का dxn स्टॉक पॉइंट ने टीम तोड़ा है, ब्रेन वॉश करके, क्षेत्रीयता के वजह से भी, या धोखा दे के, या कोई और भी वजह से, तो मुझे नीचे कमेंट में लिखिएगा ताकि मैं इस बात को आगे ऑफिस में बता सकूं। थैंक यू, शुक्रिया।